Hello friends, welcome back to Pi Study Circle. My name is Tabassum. जी हाँ, आज की वीडियो में फिर से लेकर आ गई हूँ आप लोग के कमेंट्स रिलेटेड। तो ये सीरीज़ हमने शुरू की थी, पार्ट 4 है आज इसका, योर कमेंट्स और रिप्लाईज, जिसमें मैं आप लोग के जो है कमेंट्स पर करती हूँ डिस्कशन। सो गाइस, यहाँ पर मैं आज बात करूँगी NIOS वाले जो बच्चे हैं हमारे 12th और 10th दोनों ही क्लास के, 10th और 12th के स्टूडेंट्स, उनके जितने भी कमेंट्स हैं वो सारे के सारे इस वीडियो में मैंने पिक किए हैं। तो मेक श्योर अगर आपको इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो चाहिए तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, और अगर आप चाहते हैं कि आपके कमेंट्स पर भी मैं डिस्कशन करूँ तो ज़रूर आप कमेंट करके बताएँ कि आपकी क्या दिक्कत है। इसके अलावा आप वीडियो को शेयर करना ना भूलें सभी NIOS स्टूडेंट्स के साथ, क्योंकि NIOS के जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको प्रॉपर Guidance और इन्फॉर्मेशन नहीं मिल पाती। तो जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे बाकी स्टूडेंट्स भी जुड़ेंगे और उनके भी जो डाउट रहते हैं, जो उनकी परेशानी रहती है, उन पर भी डिस्कशन होगा। चलिएगा शुरू कर लेते हैं। तो देखिए आज के जो कमेंट है, पहला है हमने लिया है आनंद सिंह का। आनंद सिंह कह रहे हैं कि 12th वालों को भी एक मौका मिलना चाहिए TMA सबमिट करने के लिए, है ना। तो देखिए गाइस, यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि TMA की जो डेट है वो एक्सटेंड हो गई है। 15 जून लास्ट डेट है TMA सबमिट करने की, 10th और 12th दोनों स्टूडेंट्स की। तो जिन बच्चों ने अभी तक TMA सबमिट नहीं किए हैं, जून वाले स्टूडेंट्स ने, वो फटाफट से अपने TMA रेडी करो और आप अपने रीजनल सेंटर पर जाकर जमा कर दो। लेट फीस के साथ आपके TMA सबमिट हो रही है। 1500 पर सब्जेक्ट आपकी लेट फीस है। अगर किसी बच्चे के TMA तैयार नहीं है तो सारे के सारे 10th के भी और 12th के भी सॉल्व TMA की वीडियोज़ आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी, तो वहाँ से आप अपने TMA घर बैठे आराम से रेडी कर सकते हैं। ठीक है, तो डेट एक्सटेंड हो गई है, टेंशन ना लें। तो आनंद सिंह ने दूसरा कमेंट किया है, जिसने TMA सबमिट नहीं किया वो क्या करे अब 12th क्लास, तो भी कर दो अपने TMA सबमिट जिसने नहीं किया है। स्नेहा कह रही हैं मैम कल परसों ही 12th CBSE के बच्चों के लिए डिसीज़न लिया गया है कि Practical लेंगे, तो कहाँ तो क्या आ, कहाँ NIOS के 10th और 12th के भी Practical लेंगे क्या, क्योंकि CBSE के पास पास करने के लिए इंटरनल असेसमेंट है जैसे कि मॉक टेस्ट वगैरह, और NIOS ने केवल TMA ही लिया है, तो क्या होगा मैम। देखो यहाँ पर गाइस मैं आपको क्लियर कर दूँ कि NIOS के जितने भी स्टूडेंट्स हैं, 10th के हों या 12th के हों, जून वाले बच्चों की यहाँ पर गाइस मैं बात करूँ, जून वाले बच्चों का कोई भी Practical नहीं है, Practical आपको नहीं देना। आपका जो नोटिफिकेशन आया था जिसमें आपको प्रमोट किया गया था कि भाई आप लोग प्रमोटेड पास हो, 10th के भी 12th के भी बच्चे जून वाले, उसमें ये चीज़ क्लियरली मेंशन है कि आप थ्योरी प्लस Practical दोनों चीज़ में प्रमोट किए गए हो। तो कोई भी बच्चा TMA ना बनाए, सॉरी <laughs> कोई भी बच्चा Practical फाइल नहीं बनाएगा। और Practical फाइल अगर कोई बोलता भी है कि भी जमा करो आप या पैसे दो, कुछ भी ऐसा कुछ नहीं करना आपको। आप नोटिफिकेशन दिखा दो, मेरी वीडियो आप उनको दिखा सकते हो जाके कि देखो ये जो नोटिफिकेशन आया है उसमें क्लियरली ये चीज़ लिखी गई है कि थ्योरी और Practical दोनों में पास हो। तो NIOS के स्टूडेंट्स को Practical फाइल नहीं बनानी जून वाले बच्चों को। अक्टूबर वालों का जब नोटिफिकेशन आएगा तो आपको मैं इन्फॉर्म कर दूंगी। और हाँ, ये बात भी है कि CBSE के पास तो इंटरनल असेसमेंट है, मॉक टेस्ट वगैरह, इंटरनल टेस्ट है, जो भी उनके प्री बोर्ड वगैरह होते हैं, लेकिन NIOS Board के पास ऐसा कोई ऑप्शन नहीं है, तो भी उनको तो जो है सी you know TMA के बेस पर ही प्रमोट करना पड़ेगा। तनुजा पुरोहित कहती हैं मैम हमने एग्ज़ाम फ़ी फैब में जमा की थी तो मेरा एग्ज़ाम जून में होना था क्या? जी हाँ, आपका एग्ज़ाम जून में होना था। अगर आपके एग्ज़ाम फ़ीस और TMA सबमिट है तो आप प्रमोट हो जाओगे।
Thanks Tabassum ma'am, good luck, thank you so much Vivek Lal. आगे बढ़ लेते हैं। मोहम्मद आवेश तनवर कह रहे हैं मैम मेरे पास 12th क्लास NIOS की Books नहीं है तो मैं क्या करूं, प्लीज़ सजेस्ट मी। सो देखिए स्टडी रिलेटेड बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं मेरे पास। ये बच्चे हैं स्पेशली अक्टूबर के, क्योंकि जून वाले तो प्रमोट हो गए हैं, तो अक्टूबर 2021 वाले जो स्टूडेंट्स हैं अगर किसी वजह से उनके पास बुक डिलीवर नहीं हुई है, क्योंकि आपको पता है लॉकडाउन के चलते बहुत सारे बच्चों के पास बुक नहीं पहुंची हैं, तो आप बहुत ज़्यादा वेट ना करें Books का। ऐसा ना हो कि आप टोटली Books पर ही डिपेंड होकर रह जाएँ। अगर आपको पीडीएफ फॉर्मेट में बुक चाहिए तो सारी Books का पीडीएफ मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहाँ से आप सारी Books को डाउनलोड कर लें अपनी जो भी सब्जेक्ट हैं आपके, और उसके थ्रू आप अपनी स्टडी रखें। लेकिन Books से बेहतर क्या हो सकता है गाइज आपके लिए, Books से बेहतर आपके लिए गाइड हो सकती है। तो I would suggest you कि आप सभी सब्जेक्ट्स की जो है गाइड परचेज कर लें, ठीक है। जो भी आपके पास सब्जेक्ट हो उसमें आंसर क्वेश्चन आपको सब मिलेंगे, प्रीवियस ईयर भी मिलेंगे। अगर कोई बच्चा पूछता है कि मैम कौन सी बुक लूँ, क्योंकि आ, कौन सी गाइड परचेज करें, तो गाइड भी कई तरीके की होती हैं, कई सारी पब्लिकेशन है, तो मैं उस पर एक प्रॉपर वीडियो बना दूंगी। अगर आप लोग कमेंट करके पूछते हो तो, तो कमेंट कर देना अगर आपको गाइड का सजेशन चाहिए कि भी हाँ हम लोग कौन सी गाइड परचेज करें। तो नेक्स्ट है मैम मेरी हेल्प कीजिए, मुझे आपका नंबर चाहिए। तो देखिए नंबर क्लियरली मैं यहाँ पर आपको बता दूँ, हमारा नंबर है 730-38-38-500। लेकिन गाइज इस नंबर पर जस्ट आपको व्हाट्सअप करना है। बहुत सारे बच्चे कॉल करते हैं तो इतनी सारी कॉल जब एक साथ आती हैं तो रिसीव नहीं हो पाती, और स्टाफ भी हमारा अभी धीरे धीरे करके हम लोग वापस आ रहे हैं, मतलब काम पर आप लॉकडाउन खुल रहा है। तो गाइज़ कोशिश करिए कि आप जस्ट व्हाट्सअप करें, तो इस नंबर पर आप व्हाट्सअप करके अपनी क्वेरी पूछ सकते हैं। साथ ही डिस्क्रिप्शन में एक you know group का लिंक मिल जाएगा आपको, तो ग्रुप से भी आप कनेक्ट कर सकते हैं। और अगर किसी बच्चे को पीडीएफ फाइल चाहिए TMA के सोल्यूशन की, बट TMA के सोल्यूशन आपको पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए, चाहे किसी भी सब्जेक्ट का, 10th का या 12th का, हिंदी या इंग्लिश मीडियम, तो आप इस नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। लेकिन पीडीएफ के लिए वहाँ पर आपको थोड़ा सा चार्ज पे करना पड़ेगा, तो वो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। लेकिन अगर किसी बच्चे को आराम से फ्री में घर बैठ के बनाने TMA, तो घर बैठ के तो खैर बनाओगे ही, तो वीडियोज़ आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है, वीडियो का कोई चार्ज नहीं है। तो वीडियोज़ के लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, 10th के भी और 12th के भी। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर देना। सौरभ मेहता कहते हैं मैं पहले इंटर आर्ट्स से पास हो चुका हूं, क्या मैं और एक बार इंटर दे सकता हूं NIOS से? बिल्कुल आप दे सकते हैं अगर इंटर आपने किसी भी बोर्ड से पास किया है और फिर से आपको अपना you know stream change करके अपना you know कहते हैं ना आर्ट्स साइड या साइंस साइड या चेंज करके फिर से NIOS Board से Admission करना है तो आप दे सकते हो। 5 सब्जेक्ट आपको मिनिमम पास करने पड़ेंगे, तो आप NIOS Board में फिर से Admission ले सकते हो इंटर करने के लिए। हैरी कुमार लिखते हैं NIOS 12th class Admission कब से शुरू होगा? 2020 के दिल्ली में। दिल्ली में क्या NIOS Board के Admission शुरू हो चुके हैं अप्रैल 2022 के लिए, ठीक है। अगर आप अभी Admission लेते हो तो अप्रैल 2022 में आपका जो है पेपर हो जाएंगे। तो अगर आप कहीं से भी Admission लेना चाह चाहते हैं आपकी मर्जी है, आप ले सकते हैं। लेकिन अगर आप हमारे थ्रू Admission लेना चाहें तो आप हमारे थ्रू भी Admission ले सकते हैं। जेन्युइन और नॉमिनल चार्ज में हम आपका Admission कर देंगे और Admission करने से लेकर आपके Exam होने तक प्रॉपर आपको Guidance भी मिलेगी। तो अगर आपको हमारे थ्रू भी Admission लेना है तो आप हमसे भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। हमारा कॉन्टैक्ट नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा एक वीडियो मैंने बनाई थी, उसमें मैंने आपको सारा प्रोसेस समझाया था कि क्या क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, कितना चार्ज लगता है, कैसे होता है, तो वो वीडियो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी अगर आपको हमारे थ्रू Admission लेना है। बाकी जहाँ पर आपको ट्रस्ट हो आप ले सकते हैं, Admission शुरू हो गए हैं।
मोहम्मद आसिफ लिखते हैं एस वाई सी आने के बाद भी फिर से TMA देना पड़ता है क्या, वही सब्जेक्ट का? तो देखिए किसी सब्जेक्ट में एस वाई टी का मतलब मतलब वो सब्जेक्ट आपका क्लियर नहीं है, पहली चीज़ तो ये, इसका मतलब ये है। अगर कोई सब्जेक्ट आपका क्लियर नहीं है तो TMA उस कंडीशन में देना पड़ेगा जब उसमें TMA के मार्क्स आपके शो नहीं हो रहे हों। फॉर एग्जाम्पल आपके पास हिंदी है, हिंदी में आप फेल हो गए हो, लेकिन उसके TMA के मार्क्स आपके शो हो रहे हैं कि भाई हाँ TMA आपको नंबर चढ़े हुए हैं, तो उस सिचुएशन में आपको दोबारा TMA नहीं देना। अगर TMA के मार्क्स शो नहीं हो रहे तब आपको TMA तो फिर से बनाना पड़ता है। अगला कमेंट है कैंपस ऑफ कॉरेस्पॉन्डेंस का कि मैम मैं TMA एक सब्जेक्ट का सबमिट सबमिट किया है और रुपए ना होने के कारण क्या मुझे फेल होने की मार्कशीट मिलेगी? मुझे मार्कशीट चाहिए, प्लीज़ बता दीजिए, मैं एग्ज़ाम फ़ीस सबमिट कर दी है। बिल्कुल, अगर आपने एग्ज़ाम फ़ीस सबमिट कर दी है और TMA आप कह रहे हो कि खाली आपका एक सब्जेक्ट का है, तो फिर आपको एक सब्जेक्ट के ही मार्क्स उसमें मिलेंगे। मार्कशीट आपको मिलेगी, चाहे आप पास होते हो या फेल होते हो, मार्कशीट आपको मिल जाएगी, ठीक है। सुहेल म्यूजिकल वर्ल्ड कहते हैं मैम मेरा सर बोल रहा है आप पास हो गया लेकिन परसेंटेज थर्टी मिलेगा, मैं आपका परसेंटेज बढ़ा बढ़ाने के लिए मैं फाइव हज़ार चाहिए तो पैसा देगा परसेंटेज फाइव अप। अच्छा, मतलब ये कह रहे हैं कि भाई इनकी परसेंटेज बढ़ाने के लिए इनके सर इनसे बोल रहे हैं कि फाइव थाउजेंड रुपये दो और उनकी फिफ्टी परसेंट जो परसेंटेज है उनको वो इंक्रीज़ कर देंगे, बढ़ा देंगे। सो गाइस क्लियरली टेलिंग, मैं आपसे बिल्कुल क्लियरली बता रही हूँ कि परसेंटेज बढ़वाने के नाम पे, Practical बढ़वाने के नाम पे और रिजल्ट को बेहतर कराने के नाम पे अगर कोई आपसे पैसा मांगता है तो उसको एक भी पैसा देने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ना तो आपकी कोई परसेंटेज बढ़वा सकता है, ना ही कोई आपको पास या फेल करा सकता है। NIOS Board जो है वो प्रॉपर एक जेन्युइन बोर्ड है जो खुद अपने डिसीजन लेता है कि बच्चों को उनके आ, मतलब किए गए के आधार पर पास करना है या फेल करना है। तो कोई भी अगर इस तरीके से आपके मनी की डिमांड करता है कि भाई इतने पैसे दो Practical के या TMA के, तो बिल्कुल आपको नहीं देने, या फिर अगर कहता है कि हम आपकी परसेंटेज बढ़वा देंगे तो बिल्कुल भी नहीं देने आपको पैसे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। सोनिया कह रही है मैम प्लीज़ पढ़ाई कैसे और कहाँ से स्टार्टिंग करें, वीडियो ज़रूर बनाइए, घर में रह रह के दिमाग ख़राब हो गया है, मुझे अच्छे से पढ़ाई करनी है। बिल्कुल देखिए जितने भी NIOS के स्टूडेंट 10th या 12th के मेरी वीडियो देख रहे हैं, मैंने एक वीडियो बनाई है कि अक्टूबर वाले बच्चे पढ़ाई की शुरुआत कहाँ से करें। भाई जून वाले तो करेंगे नहीं, वो तो प्रमोटेड पास हैं, है ना, वो तो वेट करेंगे रिजल्ट का, लेकिन अक्टूबर वाले बच्चे पढ़ाई की शुरुआत कहाँ से करें, बहुत अच्छी वीडियो बनाई है। उस वीडियो का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, बिल्कुल समझाया है कि कहाँ से आपकी शुरुआत होनी चाहिए। चलिए रविंदर खंडेलवाल कह रहे हैं मैम ये तो सही ही नहीं है कि TMA के हिसाब से ही मार्क्स दें, TMA को किसी से भी बनवा सकते हैं, इससे बच्चे के टैलेंट के बारे में कैसे पता लग सकता है। जब प्रमोट करना है तो सभी बच्चों को करें, एग्जाम फीस तो सभी ने पे की है, बच्चे किसी रीज़न की वजह से TMA सबमिट नहीं करवा पाते, वो सोचते हैं कि एग्जाम में अच्छे से मार्क्स गेन कर लेंगे, बट Exam Cancel हो गए तो इसमें बच्चों का कोई फॉल्ट नहीं, मतलब बच्चों का फॉल्ट थोड़े है। This is not the right way, पूरा ईयर्स ख़राब हो जाएगा हमारा सिर्फ एक TMA के पीछे।
देखिए रविंद्र खंडेलवाल, आपकी बात से मैं बिल्कुल एग्री करती हूँ। बहुत सारे स्टूडेंट सोचते हैं इस तरीके से भी, सही है आपकी बात कि अभी एक TMA आपका जो है पूरा साल का हिसाब नहीं लगा सकता। लेकिन गाइस जो सिचुएशन है आपको पता है कि पूरे कंट्री में लॉकडाउन है, कोरोना का झंझट है, इस वजह मतलब कोरोना की परेशानी है, सभी के सामने आ रही है चीज़। तो इस वजह से देखिए Exam कंडक्ट कराना पॉसिबल नहीं है, सभी बच्चों की डिमांड थी। अब सीबीएसई की बात करें, सीबीएसई के पास तो you know उन प्री बोर्ड होते हैं, बहुत तरीके के ऐसे टेस्ट होते हैं जिनके बेस पर बच्चों का रिजल्ट बनाया जा सकता है। स्पेशली 12th की बात करें तो 12th वाले बच्चों को ऐसे ही पास नहीं कर सकते, कुछ तो ऐसा उनका किया हुआ मतलब वो आ, काम हो कि भी हाँ उसके बेस पर उन बच्चों का रिजल्ट बने। भाई आगे जाके उनको बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ में Admission लेना होता है, बड़ी बड़ी पढ़ाइयाँ करनी होती हैं, तो ऐसा नहीं है कि जस्ट ऐसे ही बच्चों को पास कर दे। अब यहाँ मैं गाइस बात करूँ NIOS Board की, तो भाई NIOS Board के पास मरता क्या ना करता। अब NIOS Board क्या करे, NIOS Board ऐसा तो है नहीं कि रेगुलर बच्चे स्कूल जाते हो, टेस्ट वगैरह देते हो, कुछ नहीं होता ऐसा। तो NIOS Board के अंदर एक खाली यही ऑप्शन रह गया है कि या तो TMA या Practical के बेस पर प्रमोट कर दे बच्चों को, तो TMA उसमें ज़्यादा बेहतर ऑप्शन है, इसलिए TMA के बेस पर बच्चों को प्रमोट किया जा रहा है। तो यही ऑप्शन है, आप क्या करें। तो भाई आप जो है बच्चों का फॉल्ट तो नहीं है, खैर अब TMA करना ही पड़ेगा आपको सबमिट, TMA के बेस पर ही आप लोग हो रहे हो प्रमोट। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। मैम Exam फीस में कितना पेड करना होता है मुझे नहीं मालूम, ये अंसार अहमद अंसारी कह रहे हैं। और मुझे बताया कितना पेड करना होगा, मुझे मेरा 6 सब्जेक्ट है। देखिए मैं आपको क्लियरली बता दूं, Exam फीस जो होती है वो पर सब्जेक्ट 250 रुपीज़ होती है, 250 रुपीज़ पर सब्जेक्ट, ठीक है। 6 सब्जेक्ट की करोगे तो लगभग 2000 के आसपास आपकी थोड़ा बहुत ऊपर नीचे बैठ जाएगी। और तो इस तरीके से आपको 250 पर सब्जेक्ट फीस जमा करनी है और इस वीडियो को शेयर करना है सभी बच्चों के साथ। बहुत से बच्चों से Exam फीस के नाम पर भी ज़्यादा पेमेंट ले ली जाती है, तो 250 पर सब्जेक्ट। अगर Practical की बात करूँ तो Practical जितने भी हैं आपके पास तो उसकी फ़ीस होती है 120 पर सब्जेक्ट, ठीक है। चलिए अंसार अहमद ने एक और कमेंट किया, मैम TMA कौन से फाइल में बनाना है और कौन सा फाइल होना चाहिए। देखिए TMA के लिए सिंपल है, आप जो है ए फोर साइज़ का पेज लें, है ना, एक साइड से उसमें लाइनिंग होनी होनी चाहिए, दूसरी साइड से वो जो है ब्लैंक होना चाहिए खाली। तो जैसे नॉर्मल पेज होते हैं फाइल के वही लेने हैं आपको, बनाइए और अपनी फाइल में लगा लीजिए, सिंपल है। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। मैम मैंने 4 जून को ऑन डिमांड में Admission लेना चाहा था, लेकिन वो जानकारी ना होने की सारपाल ये कह रहे हैं, और सारपाल ने ये कमेंट गाइस बहुत बार किया है, तो मुझे बिल्कुल इनका कमेंट लेना पड़ा। सारपाल आप बहुत परेशान है, डोंट टेक टेंशन, अभी बताती हूँ आपको क्या करना है। तो मैम मैंने 4 जून को ऑन डिमांड में Admission लेना चाहा था, लेकिन वो जानकारी ना होने की वजह से स्ट्रीम 1 ब्लॉक 1 में हो गया है और यही लिखा आ रहा है। मैम मैं 2020 से 21 क्लास में सीबीएसई से अपनी 12th आर्ट्स से की है और अब थोड़ा सोचने के बाद NIOS से बिजनेस स्टडीज़ का पेपर दे के क्वालिफिकेशन बढ़ाना चाहता हूँ, लेकिन मुझे अब ये बिल्कुल नहीं पता कि मेरा बिजनेस का पेपर कब और कैसे होगा। हालांकि 4 जून को ही रजिस्ट्रेशन और Admission का पैसे 930 रुपीज़ कट चुके हैं, लेकिन Admission स्टेटस में वेरिफिकेशन इन प्रोसेस आ रहा है। मैम अब मैं क्या करूँ? देखो अगर आपने पैसे आपके कट गए हैं और आपका जो Admission है प्रोसेस दिखा रहा है तो सारपाल जस्ट आप वेट करिए, थोड़ा सा आपको वेट करना है। अभी तो ये जून वाले बच्चों का थोड़ा सा मसला चल रहा है। इसके बाद आपका जो you know Admission वो वेरीफाई हो जाएगा। अगर आपकी फ़ीस वगैरह कट गई है तो आपका जो Admission है वो वेरीफाई हो जाएगा। आप थोड़ा सा वेट करिए और फिर आप ऑन डिमांड से आप कह रहे हो तो आपको फिर डेट वगैरह भी दे दी जाएगी, तो टेंशन ना लें आप बिल्कुल भी, आपका Admission वेरीफाई हो जाएगा। अर्दीप कुमार गौतम कह रहे हैं कि कि मैम मैंने फ़ीस जमा किया है बट TMA सबमिट नहीं है, तो क्या मैं प्रमोट हो जाऊंगा? Please reply, my name is Ashwani, TMA status में नंबर शो हो रहा है। तो फ़ीस जमा किया है, TMA सबमिट नहीं है। <clears throat> फ़ीस जमा कर दिया है तो TMA सबमिट कर दो भाई। और ये आगे ये भी कह रहे हैं TMA स्टेटस में नंबर शो भी हो रहे हैं, तो अगर आपने क्या हो सकता है फिर भी आपने पहले TMA सबमिट कर रखे हों, कर रखे हैं तो अच्छी बात है, फिर आपने एग्जाम फीस भी सबमिट कर दी। अगर शो नहीं हो रहे होते तो फिर दोबारा करते आप सबमिट। चलिए, साइमा सिद्दीकी कह रही हैं मैम मेरे पास TMA की बुक नहीं थी तो मैंने TMA नहीं दिया, मैं पास कैसे होंगी? साइमा पहली बात यह है बिल्कुल TMA आप फटाफट से बना लो, अपने सबमिट नहीं किए हैं तो बिना TMA के आप सबमिट नहीं हो पाओगे, 10th में हो या 12th में हो। बाकी बुक की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करो, सारे TMA 10th के भी 12th के भी आपको सॉल्व मिल जाएंगे। क्वेश्चन और आंसर सभी वीडियोज़ का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, फटाफट से बनाओ लेट फीस के साथ। जून वाले बच्चों के TMA सबमिट हो रहे हैं। चलिए आगे बढ़ लेते हैं। मनीषा शर्मा कह रही हैं and yes I wanted to thank you, I got nineteen marks in all my subjects. चलिए अच्छी बात है, आपको भी नाइनटीन मार्क्स मिले, you most welcome Manisha. आगे है इंजीनियरिंग मार्वल कह रहे हैं yes ma'am your TMA work was fantastic. अच्छा जी, इंग्लिश में इनके नाइनटीन आउट ऑफ ट्वेंटी मतलब बीस में से उन्नीस, हिंदी में बीस में से अट्ठारह, मैथ में बीस में से उन्नीस, फिजिक्स में सोलह में से पंद्रह और केमिस्ट्री में सोलह में से पंद्रह। तो इन्होंने thank you बोला है, you most welcome. भाई आप जो है दूसरे बच्चों को भी सजेस्ट करें कि उनके नंबर भी इसी तरीके से अच्छा आएंगे, वो हमारी वीडियोस के थ्रू अपने TMA बना सकते हैं। सभी वीडियोस का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। यही नहीं, बहुत सारे हज़ारों से भी ऊपर मतलब बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने हमारी वीडियोज़ के थ्रू TMA बनाए हैं और उनको वाकई में फंटास्टिक नंबर मिले हैं। अब ये मार्क्स में वाइज मैं आपको बता दूँ, हर TMA का मार्क्स अलग अलग मार्क्स का होता है, हर Subject में अलग अलग नंबर का TMA होता है, ऐसा नहीं कि सब में बीस का, सब में ऐसा ही हो बस। डेविल कह रहे हैं ऑन डिमांड वालों का क्या, ऑन डिमांड वाले भी प्रमोट होंगे भी, टेंशन ना लें। तैयब खान कह रहे हैं अस्सलाम वालेकुम मैम, खैरियत से? जी बिल्कुल, वालेकुम अस्सलाम। चलिए मैम बोर्ड Exam Cancel करवा दीजिए please, reply soon just now please please. तो देखिए बोर्ड Exam की बात करूँ, जून वाले तो कैंसिल हो ही गए हैं भाई, और क्या करोगे। अक्टूबर वालों के चांसेस कम दिख रहे हैं क्योंकि अगर सिचुएशन अगर ऐसे ही रहती है तो फिर देखते हैं, वरना तो देखिए अगर सिचुएशन ऐसी रही तो बिल्कुल आपके लिए खड़े रहेंगे, आपके सपोर्ट में भी, आपके Exam भी कैंसिल करवा के छोड़ेंगे, टेंशन नहीं लेना। लेकिन अगर सिचुएशन इंप्रूव होती है तो सिचुएशन में पढ़ाई आप शुरू कर दो, पढ़ाई को लेकर बिल्कुल ढील नहीं करनी आपको। वेब गुरु कह रहे हैं मैम TMA से अलग भी कुछ देना है क्या? बट फिलहाल जून वाले बच्चों को TMA और एग्जाम फीस दो चीज़ ही देनी है और कुछ नहीं देनी, ठीक है। चलिए पाश आर्यन कह रहे हैं यस मैम प्लीज़ अक्टूबर वाले बच्चों के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो बनाइए because Books नहीं मिली हैं अभी तक, एंड जब मैं अपने सेंटर में बात करता हूं तो इससे रिलेटेड देन वो कहते हैं कि ट्रांसपोर्टेशन का इशू है, Books इंपोर्ट नहीं हुई हैं अभी सेंटर्स पर। बहुत सारे बच्चों की प्रॉब्लम है ये कि Books नहीं मिली हैं, क्या करें, Books नहीं मिली हैं, बहुत ज़्यादा वेट मत करो Books का, पीडीएफ फॉर्मेट में Books लेनी है तो नीचे डिस्क्रिप्शन में सारी Books का मिल जाएगा आपको लिंक। बाकी आप सभी गाइस गाइड परचेज कर लें, तो गाइड ज़्यादा बेहतर रहेंगी, उसमें क्वेश्चन आंसर प्रीवियस ईयर सब चीज़ आपको मिलेंगी। कौन सी गाइड बेस्ट है आपके लिए, अगर आप कमेंट करके मेरे से पूछते हैं तो मैं प्रॉपर आपके लिए एक वीडियो लेकर के आऊँगी, इसमें अच्छे तरीके से समझाऊंगी कि कौन सी गाइड आपके लिए बेहतर होगी, ठीक है। मैम कॉमर्स का वीडियो बनाओ प्लीज़। जी हाँ, आप ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे करिए डिमांड, कॉमर्स की भी शुरू करेंगे हम जल्द जल्दी। बहुत सारे नए Syllabus की अभी you know हमने सोचा है कि हाँ भी काफ़ी सारे नए Syllabus उठाने हैं आप लोगों के लिए, तैयार शुरू करवाने हैं, काफ़ी सारे चल भी रहे हैं। शिलादित्य पत्रा कह रहे हैं मैम Exam Cancel होना चाहिए। जी अक्टूबर का तब कैंसिल होना चाहिए अगर सिचुएशन अच्छी ना हो तो। रिया अग्रवाल कह रही है मैम I am विनय, अच्छा विनय गुप्ता है ये, 12th class ma'am TMA file कैसे बनानी है इस पर एक डिटेल वीडियो बना दीजिए, इंडेक्स कैसे बनाना है, क्या क्या लिखना है, मैं फुल डिटेल वीडियो बना दीजिए। देखिए TMA कैसे बनाना है, TMA के बारे में A TO Z Information की एक वीडियो मैंने बनाई थी जो बहुत ही अच्छी वीडियो है, उसको मैं सजेस्ट करूंगी कि आप सभी देखें। जिन बच्चों को TMA के बारे में कुछ नहीं पता है वो वीडियो का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और बात रही गाइज आपके जो है you know TMA का इंडेक्स, तो इंडेक्स कुछ नहीं है, Front Page कैसे बनाना है, TMA का Front Page की वीडियो भी अपलोड कर रखी है, उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और सारे के सारे सॉल्व TMA भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, फटाफट से देख लो। लास्ट कमेंट है विनय का, ये कह रहे हैं TMA सबमिट नहीं हुआ है, प्लीज़ हेल्प मी। तो भाई कर दो, TMA सबमिट की लास्ट जो डेट है 15 जून है, you know जून वाले स्टूडेंट्स की, तो और अक्टूबर वाले बच्चों की तो अभी है खैर उसमें तो थोड़ा सा टाइम, तो जिसके TMA सबमिट नहीं है लेट फीस के साथ आपके TMA सबमिट हो रहे हैं। सो गाइस यहाँ पर मैंने कुछ बच्चों के कमेंट्स उठाए हैं, कमेंट्स इतने सारे हैं कि मुझे पार्ट you know अलग अलग पार्ट्स में उनको डिस्कस करना पड़ता है और काफ़ी सारे कमेंट्स अभी भी हैं जिनके ऊपर मैं कल या परसों देखते हैं वीडियो लेकर के आऊँगी। अगर आपका भी कोई इस तरीके का डाउट है तो आप भी कमेंट करके बताइए, डेफिनेटली आपको उसके ऊपर वीडियो मिलेगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए, लेटेस्ट अपडेट्स के लिए और अलग अलग सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन के लिए चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। बिना सब्सक्राइब किए हुए बिल्कुल मत जाना आप लोग, और शेयर करें, अच्छी लगे तो लाइक कर सकते हैं और आप भी अपनी समस्या रख सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर, ताकि आपकी कमेंट के ऊपर भी बात हो। इसके अलावा गाइस अगर आपको इंग्लिश की बेहतर तैयारी करनी है तो उसके लिए आप मेरे दूसरे चैनल को विजिट कर सकते हो जिसका नाम है LEARN ENGLISH BY TABASSUM। तो यहाँ 10th और 12th NIOS वाले बच्चों के इंग्लिश रिलेटेड सारे के सारा Syllabus चल रहा है। चलिए guys, thank you so much, good bye.